Hello and welcome to 95th episode of low back pain series. I am Doctor Varun Wasil और आज हम इस video में बात करेंगे दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे, is medicine और walking useful in herniated disc और नॉट। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इससे पहले जो हमारा एपिसोड एपिसोड था नाइन्टी फोर्थ एपिसोड, जिसमें हमने बताया था फ्लोर स्लीपिंग, जो कि बहुत लोगों ने पूछा था और इतना ज़्यादा पसंद किया आपने video को, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अब लोगों ने उसी में कंटिन्यू में क्वेश्चन पूछा है कि हमें बताइए कि मैट्रेस कौन सा यूज़ करें। मैंने आपको जो लास्ट video था उसमें बताया था फ्लोर पे स्लीपिंग करना चाहिए बैक पेन वालों को या नहीं करना चाहिए, या हार्ड सरफेस पे या सॉफ्ट सरफेस पे किस पे सोना चाहिए। अब लोगों ने पूछा है मैट्रेस कौन सा होना चाहिए, उस पर मैं एक अलग से video बनाऊंगा। तो इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि हमें medicine और वॉकिंग क्यों कहा जाता है कि medicine और वॉकिंग उसमें यूज़फुल है herniated डिस्क में या नहीं है। तो इस video को लास्ट तक ज़रूर देखिए। तो जब भी किसी को herniated डिस्क या disc bulge होता था तो सबसे पहले कहा जाता था medicine लीजिए और रेस्ट कीजिए। आजकल रेस्ट की जगह आपको बोला जाता है कि वॉकिंग कीजिए। जिसको भी sciatica हो रहा है, क्रॉनिक disc bulge में तो वॉकिंग ठीक है, एक्यूट में चलो रेस्ट हो जाता है थोड़ी देर का तो वो चलता है। अब medicine को लेके लोगों में बहुत सारे मिथ होते हैं। लोग कहते हैं कि medicine खाने से हमारा कौन सा ओरिजिनल प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा, तो कई लोग क्या कहते हैं medicine स्किप कर देते हैं, जो कि गलत तरीका है। क्योंकि medicine में इसमें medicine तीन तरह के medicine दिए जाते हैं। एक तो एंटी इन्फ्लामेटरी दिया जाता है इन्फ्लामेशन को कंट्रोल करने के लिए, इसमें नसैड्स होते हैं and non steroidal anti inflammatory drugs. एक होता है हमारे पास जो हम pregabalin और मिथाइल कोबालामिन देते हैं जब नर्व में पेन हो रहा होता है, नर्व कंप्रेशन जब भी होता है तो pregabalin आपने देखा होगा, गाबापेंटिन, प्रीगाबा pregabalin, इस तरह के सॉल्ट्स आपको दिए जाते हैं। वो हो गए हमारे नर्व्स के लिए। और तीसरी medicine दी जाती है पेन किलर। अब पेन किलर का रोल होता है कि उस टाइम पे आपको इतना शूटिंग पेन हो रहा होता है, उसको कंट्रोल करने के लिए पेन किलर दिए जाते हैं या कई बार इंजेक्शन भी लगते हैं। अब लोगों को लगता है जो medicine है वो सिर्फ पेन किलर के ऊपर बेस्ड है, हमें तो ये पेन किलर दे देते हैं इसलिए हमने medicine खाना ही नहीं है, दो तीन दिन खा के वो छोड़ देते हैं, जबकि ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये तीन चार तरह के जो medicine है ये आपके अलग अलग टाइम पे जो अलग अलग सिम्टम आ रहे हैं उसको रोकने के लिए दिए जाते हैं। अब आप अगर जो नर्व की medicine है वो ज़्यादा देर तक चलती है, एक आपको जो पेन किलर है वो उसको हम एस ओ एस कर देते हैं कि जब पेन है तब खाओ, जब नहीं है तो मत खाओ, क्योंकि इसका कोई कोर्स नहीं होता। पर जो नर्व्स की medicine होती है उसका कोर्स होता है। मान लीजिए किसी को disc bulge हुआ L four L five L five S one में, अब जब उसने पीछे पड़ी नर्व को टच किया तो जो उसकी नर्व है वो डैमेज होना शुरू हो जाती है। जो नर्व की जो शीथ होती है, प्रोटेक्टिव लेयर जिसको माइलिन शीथ बोलते हैं, वो जगह जगह से टूटनी शुरू हो जाती है।
उसका एक्सपोजर जब होता है, जब वो शीट टूटने लगती है तो उसका एक्सपोजर, जो नर्व का एक्सपोजर होता है आउटर एनवायरनमेंट के साथ, वो जब होता है तो नर्व बड़ी सेंसिटिव हो जाती है। तो ये जो कॉज करती है, ये पेन कॉज करती है। इसी की वजह से बर्निंग, टिंगलिंग सेंसेशन, नमनेस की सेंसेशन आती है जब इस पर ज़्यादा प्रेशर आना शुरू हो जाता है। तो इसको कंट्रोल करने के लिए हमें pregabalin और मिथाइल कोबालामिन का जो कॉम्बिनेशन है, मिथाइल कोबालामिन क्या करता है, ये सॉल्ट जो है ये मेडिसिन में होता है, ये माइलिन शीथ को इंप्रूव करता है। अब माइलिन शीथ जब बनेगी तभी तो आपकी नर्व कंप्रेशन वाला या नर्व का जो पेन है वो कम होगा। अब लोग सोचते हैं कि हमें जो भी मेडिसिन दी जाती है वो सिर्फ पेन किलर होता है, जबकि वो सिर्फ पेन किलर नहीं होता। पेन किलर कुछ हद तक दिए जाते हैं, एंटी इन्फ्लामेटरी दिए जाते हैं आपकी इन्फ्लामेशन कंट्रोल करने के लिए, क्योंकि अगर इन्फ्लामेशन कंट्रोल नहीं होगी तो वो कभी भी आपको ठीक नहीं करने देगी, आपका जो ओरिजिनल लेवल पे पेन है वो बढ़ता जाएगा। तो इन्फ्लामेशन कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी होता है, उसके लिए भी मेडिसिन खानी चाहिए। हाँ, पेन किलर आप अवॉइड कर सकते हैं। जो नर्व्स की सॉल्ट है वो आप आपका जो डॉक्टर प्रेस्क्राइब करते हैं, न्यूरो सर्जन प्रेस्क्राइब कर रहे हैं, ऑर्थोपेडिशियन प्रेस्क्राइब कर रहे हैं, तो वो आपको लंबे समय तक खाना पड़ता है ताकि जो आपकी नर्व की शीथ है वो बनी रहे और जो प्रोटेक्टिव लेयर और जो pregabalin का काम होता है वो नर्व पेन को कम करना होता है और सिग्नल जो नर्व डैमेज नर्व जो सिग्नल भेज रही है ब्रेन को उसको वो कम कर देती है। तो ये मेडिसिन जो होती है लंबे समय तक चलती है, चाहे वो मल्टीविटामिन हो, चाहे मिथाइल कोबालामिन हो, चाहे बी ट्वेल्व हो, ये आपको खा लेने चाहिए, इसमें कोई हर्ज नहीं होता। और साथ में विटामिन डी भी कई बार दिया जाता है क्योंकि लोगों का वो कम होता है तो इम्यूनिटी लेवल या हमारा जो पेन सहने का थ्रेशोल्ड है वो उससे बढ़ जाता है। तो ये है मेडिसिन का सारा रोल। इसमें मेडिसिन और एक्सरसाइज बहुत ज़्यादा हेल्प करती है, स्पेशली एक्यूट केस में तो बहुत ज़्यादा हेल्प करती है। तो वो आपने मेडिसिन जो है आपने डॉक्टर जो आपके प्रेस्क्राइब करते हैं उनके साथ चलिए। कभी भी ये मत सोचिए कि मुझे सिर्फ पेन किलर दिया जा रहा है और वो मैंने नहीं खाना। आपकी भी बात बिल्कुल सही है कि आपको लगता है कि जो पेन किलर अगर हम खाते रहेंगे तो जो ओरिजिनल प्रॉब्लम है वो तो सॉल्व हो नहीं रही, हम तो सिर्फ पेन को बंद कर रहे हैं, जबकि ऐसा नहीं है। आपके डॉक्टर ने जो दिया हुआ है वो पूरा कॉम्बिनेशन में दिया है। जब उनको लगेगा कि आप पेन किलर नहीं खाने तो वो ऑटोमेटिकली एस ओ एस उसको कर देते हैं, पर आप नर्व्स की मेडिसिन ज़रूर खाते जाइए। और एक्सरसाइज का रोल तो मैंने आपको पहले ही बताया हुआ कि इसमें बहुत ज़्यादा रोल है। <clears throat> एक्यूट में कौन सी करनी चाहिए, क्रॉनिक में कौन सी करनी चाहिए, वो मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, वहाँ पे जाके आप देख लेना। क्रॉनिक में कौन सी एक्सरसाइज करनी है वो एक वीडियो में और नया लेके आऊँगा, वो आपको जल्दी पता लग जाएगा। अब नेक्स्ट सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है, लोग पूछते हैं कि वॉकिंग हमें करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए, और वॉकिंग इतनी इंपॉर्टेंट क्यों है। वॉकिंग इसलिए इंपॉर्टेंट है, मान लीजिए जब आपका क्रॉनिक केस होता है, जो डिस्क निकली है वो सूख चुकी है केनाल के अंदर आके, केनाल का डायमीटर हो गया कम। अब कम डायमीटर ने जो आपकी नर्व थी उसकी जगह भी घेर ली, डायमीटर कम होने से क्या होगा, नर्व प्रेस हो रही है। अब नर्व अपनी जगह कैसे बनाएगी, मूवमेंट से, और उसका कोई तरीका नहीं है। मेडिसिन कभी आपकी जगह नहीं बनाएगी, जगह क्योंकि वो मैकेनिकल काम है तो वो मैकेनिकल तरीके से खुल सकता है। मैकेनिकल तरीके से या सर्जरी से खोलेंगे या हम एक्सरसाइज से खोलेंगे, यानी कि उसकी मूवमेंट करवा के। अब चाहे वो सर्जरी के लिए हम उसकी उसको जगह बनाएं काट के डिस्क को नर्व के लिए जगह बनाएं, या हम मैकेनिकली उसकी ऐसी एक्सरसाइज करें कि नर्व अपने आप अपनी जगह बना लें। क्योंकि जो डिस्क है वो अब इनएक्टिव है, उसने अब ज़्यादा वाटर कंटेंट नहीं है तो ज़्यादा प्रेशर नहीं डाल सकती नर्व पे। तो नर्व के पास जितनी मूवमेंट करेंगे उतनी वो घिस घिस के घिस घिस के अपनी जगह बनाती रहेगी। तो इसलिए वॉकिंग बहुत इंपॉर्टेंट होता है। जब हम वॉकिंग करेंगे तो हमारे जो जितने भी नर्व टिश्यूज़ हैं वो एक तो खुलेंगे, तो जो sciatica का पेन होता है जिसमें लोग कहते हैं कि मेरे से बेबी स्टेप लिए जाते हैं, मुझसे लंबा स्टेप नहीं लिया जाता। तो लंबा स्टेप इसलिए नहीं लिया जाता क्योंकि न्यूरल टिश्यू टाइटनेस है, क्योंकि आपने प्रोलॉन्ग्ड रेस्ट ले लिया है। आपके जो टिश्यूज़ है वो रेस्ट ले लेके वहाँ पे एडेजन्स बन गई हैं। तो एडेजन्स कैसे खुलेंगी? मूवमेंट करवा के। एक तो जब मूवमेंट करेंगे तो sciatica भी काफ़ी हद तक रिलीफ होना शुरू हो जाता है। एक मूवमेंट करने से जो पेल्विस की मूवमेंट होती है, जितना पेल्विस मूव करेगा उतना हमारा लंबर लेवल पे भी मूवमेंट पहुंचेगा, जितना लंबर लेवल पे मूवमेंट पहुंचेगा उतना हमारा जो कैनाल का डायमीटर है वो भी इंक्रीज होना शुरू हो जाएगा। तो मैं ये ये नहीं कह रहा कि आपको अगर बहुत सीवियर पेन है तो भी वॉकिंग करना शुरू कर दो, एक्यूट केस है जहाँ पे रेस्ट करना चाहिए वहाँ पे भी वॉकिंग शुरू करो, ऐसे नहीं है। रेस्ट करिए, जब एक्यूट केस के सिम्टम्स ख़त्म हो रहे हैं तो साथ साथ अपनी वॉकिंग शुरू किए। क्योंकि ये जो पहले करते थे थ्री थ्री वीक्स का बेड रेस्ट लेते थे, अब वो जो क्राइटेरिया है वो चेंज हो रहा है। जितनी अर्ली मोबिलिटी रखेंगे उतनी जो टिश्यूज़ की है जो कैपेसिटी है, न्यूरल टिश्यू टाइटनेस है वो कम होगी। जितनी टाइटनेस कम होगी उतनी जल्दी आप अपने जॉब पे भी जा सकते हैं, अपने डेली रूटीन के काम कर सकते हैं। और जो वॉकिंग का पैटर्न है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। वॉकिंग पैटर्न कैसे करना है वो भी मैंने वीडियो बनाया हुआ है, उसको भी जाके ज़रूर देख लीजिए। अब लोगों के मन में क्वेश्चन आता है तो फिर हमें कैसे पता लगेगा कि रेस्ट कब लेना है और वॉक कब करना है। तो इसलिए जो आपके एक्यूट सिम्टम्स आते हैं, फाइव एक्यूट सिम्टम मैंने बताए हुए हैं आपको, जब वो कम होने शुरू हो जाए। एक्यूट और क्रॉनिक कभी भी मैं आपको टाइम के बेस पे नहीं बताता कि अगर तीन दिन हो गए तो एक्यूट है, अगर तीन हफ्ते हो गए तो क्रॉनिक है, ऐसा नहीं, ये तो अलग चीज़ है ही है। मैं सिम्टम के बेस पे, कई बार क्या होता है एक दो हफ्ते के बाद भी एक्यूट सिम्टम्स आ रहे होते हैं तो हम उसको एक्यूट केस ही मानेंगे। तो एक्यूट सिम्टम्स जब कम होने शुरू हो जाएं तब हम वॉक पे पेशेंट को भेजना शुरू करें। अगर आपसे फाइव मिनट्स होती है तो फाइव मिनट्स करिए, बीच में बैठ जाइए फिर से शुरू हो जाइए। टेन मिनट्स होती है टेन मिनट्स करिए। इसको बढ़ाते बढ़ाते कम से कम ट्वेंटी थर्टी मिनट्स की वॉक आपने सुबह शाम ज़रूर करनी है। जितनी वॉकिंग होगी उतना अच्छा होगा। इसके बाद मैं आपको वॉकिंग के बेनिफिट्स बताऊंगा, नॉर्मल बेनिफिट्स ऑफ वॉकिंग क्या है, क्योंकि आगे आगे सर्दी आ रही है तो वॉक सबसे अच्छी एक्सरसाइज है आपकी, चाहे घर में करिए कोई दिक्कत नहीं है। अब लोगों को में ये भी होता है कि जब मैं वॉक कर रहा हूँ तो मुझे अगर पेन आ जाए तो क्या करना है। जब आप वॉक कर रहे हैं, मान लो दस मिनट में पेन आ गया तो थोड़ा सा रेस्ट कर लीजिए, फिर चल पड़िए, क्योंकि आप जो वॉकिंग कर रहे हैं उसका कहीं ना कहीं पे आपको बेनिफिट ज़रूर मिलेगा। आपकी जो नर्व टिश्यू है जितने वो खुलेंगे उतना आपका sciatica relief होता जाएगा। तो ये थे दो इंपॉर्टेंट आंसर जो लोगों ने पूछे हैं कि मेडिसिन और वॉकिंग को लेके। अब वॉकिंग का बेनिफिट्स भी बता दिया मैंने, क्यों कहते हैं लोग वॉकिंग ज़्यादा करो और क्यों मेडिसिन जो है हमें एक टाइम पे जो नर्व का टॉनिक है वो ज़रूर लेना चाहिए। अब साथ ही साथ आपको जो पिछला वीडियो था मैं आपको बता दूंगा मैट्रेस भी कौन सा यूज़ करना चाहिए, वो मैं एक वीडियो बना दूंगा।
नाइन्टी फोर्थ एपिसोड देखना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि फ्लोर स्लीपिंग पे भी बहुत लोगों के ग्राउंड पे सोना चाहिए, हार्ड सरफेस पे सोना चाहिए, बहुत लोगों का क्वेश्चन था, वो बार बार फिर से पूछेंगे तो मैं आपको बता देता हूँ कि मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वो video नाइन्टी फोर्थ एपिसोड है। तो इस video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सबके साथ शेयर कीजिए जितने भी लोग हैं, क्योंकि ये क्वेश्चन हर एक का होगा, जिसने भी एमआरआई करवाई है, डिस्क की प्रॉब्लम है, बैक की प्रॉब्लम है, दोनों हर हर एक का ये क्वेश्चन होता है sciatica में कि वॉकिंग और मेडिसिन को लेकर। तो इसको आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए और साथ ही साथ हमारा चैनल जो है इसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि इसका एक भी video मिस करने वाला नहीं है। और जो प्रोडक्ट्स बैक के रिलेटेड होते हैं वो मैं नीचे लिखे नंबर पे जाके आप ऑर्डर कर सकते हैं। कोई भी प्रोडक्ट मंगवाना है आप नीचे लिखे नंबर पे जाके आप ऑर्डर कर सकते हैं। Have a nice day, take care of yourself.